नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Swami Prasad Maurya ने एक बयान दिया है जिसमें उनका घमंड साफ साफ झलक रहा है। स्वामी ने ऐसा बयान दिया है जिसको सुनकर आप भी कहेंगे कि Swami Prasad Maurya पर अहंकार हावी हो गया है, बावरे हो गए हैं Swami Prasad Maurya. आखिर उन्होंने ऐसा क्या कह दिया, जानने के लिए देखिए हमारी ये report. Secret game web series देखी है आपने? अरे वही वेब सीरीज जिसमें नवाजुद्दीन सिद्दीकी, पंकज त्रिपाठी और सैफ अली खान एक पुलिस वाले का किरदार निभाते हैं। इस वेब में एक फेमस डायलॉग है, अहम ब्रह्मास्मि, जो पंकज त्रिपाठी बोलते हैं। इसका मतलब होता है कि मैं ही ब्रह्मा हूं। इस डायलॉग का असर अब एक नेता पर देखने को मिल रहा है। ये नेता है हाल ही में BJP छोड़ और योगी कैबिनेट से इस्तीफा देकर सपा में शामिल हुए Swami Prasad Maurya. लगता है महाशय सपा ज्वाइन करने से पहले सेक्रेड गेम ही देख रहे थे और पंकज त्रिपाठी का ये डायलॉग इन पर काफी हावी हो गया। तभी तो इस डायलॉग के असर में इन्होंने एक बड़ा बयान दे डाला। दरअसल सपा में शामिल होने के बाद स्वामी भाषण दे रहे थे, जहां BJP पर निशाना साधते हुए कहा कि मकर संक्रांति पर BJP के अंत का इतिहास लिखने जा रहे हैं। BJP के बड़े-बड़े नेता जो कुंभकर्णी नींद में हो रहे थे, हमारे इस्तीफे के बाद उनकी नींद हराम हो गई है। साथ ही कहा कि अखिलेश पढ़े लिखे हैं, नौजवान हैं, प्रदेश के लाखों लोग उनके साथ हैं, वो उनके साथ मिलकर BJP को नेस्तानाबूद कर देंगे। इसके बाद ही उन पर सेक्रेड गेम का डायलॉग हावी हुआ और उन्होंने कहा कि जिसका हाथ मैं छोड़ देता हूं उसका कोई वजूद नहीं रह जाता। हमारे बहन जी इसका जीता जागता सबूत है। बहन जी बाबा साहब और काशीराम के सिद्धांतों से हट गई थी, उनको घमंड हो गया था। बहन जी ने दूसरा नारा दिया कि जिसकी जितनी तैयारी उसकी उतनी भागीदारी। वो थैली वालों के साथ खड़ी हो गई थी। बीएसपी तब नंबर वन और BJP तीसरे स्थान पर थी और जैसे ही मैंने बीएसपी छोड़ी तो BJP आसमान पर चढ़ गई। लेकिन पर अब मैं उन्हें कहना चाहता हूं कि आपके भी बुरे दिन आ गए हैं, मेरे साथ कई लोग आ रहे हैं, इस्तीफा देने का सिलसिला चलता रहेगा। इसके बाद आई सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव की बारी, तो सपा सुप्रीमो ने भी इस मौके पर BJP पर हमला बोला और Swami Prasad Maurya के सुर में सुर मिलाते हुए कहा कि Swami Prasad Maurya जी जिसके साथ होते हैं उसकी ही सरकार बनती है।
इस वक्त Swami Prasad Maurya जी के कानों में अहम ब्रह्मास्त्र का नारा गूंज रहा है, तो स्वामी जी जरा धीरज धरिए, अभी चुनावी बिगुल बजा है बस, ये आपका घमंड जनता इसी चुनाव में तोड़ कर रख देगी। ये पब्लिक है, ये सब जानती है और घमंड तो दशानंद लंकापति रावण का नहीं रहा। तो महाशय आप तो इंसान हैं, धीरज धरिए और चुनाव होने दीजिए, जनता आपको ये बता देगी कि आप आखिर कितने फीसदी ब्रह्मा बन गए हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।